इस, इस homeremedy के लिए सबसे पहले हमें चाहिए लोहे का बर्तन, यानी कि लोहे की कढ़ाई, लोहे का कोई भी वेसल, और इसमें हम ऐड करेंगे ब्यूटीफुल सा इंग्रेडिएंट जो मैजिकल रिजल्ट्स देता है आपके grey hair पे, सफ़ेद बालों पे। जितने भी आपके पुराने सफ़ेद बाल हैं ना, वो आज मैं कलर करने वाली हूँ। आपको लेना है आंवला जूस, किसी भी ब्रांड का आप आंवला जूस ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आंवला जूस होना चाहिए, ठीक है। इसे हम यूज़ करेंगे एज अ डिकॉक्शन, यानी एज अ बेस हम यूज़ करेंगे, और हमें कोई पानी नहीं ऐड करना है, कोई और दूसरा लिक्विड ऐड नहीं करना है। लोहे के बर्तन में आंवला जूस ऐड कर दीजिए। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा डाइल्यूट भी कर सकते हैं, मैंने डाइल्यूट नहीं किया है, बट अगर आपको सूट नहीं करता आप थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। बट आपको आंवला जूस लेना है। और इसके बाद हम ऐड करेंगे कॉफ़ी पाउडर। हमारे घर में इजीली अवेलेबल है कॉफ़ी पाउडर, जो भी ब्रांड की कॉफ़ी पाउडर है वो यूज़ करिए। इसके बाद आपको ऐड करना है या तो एलोवेरा जूस ऐड कर दीजिए मेरी तरह, नहीं है आपके पास तो आप एलोवेरा जेल ऐड कर सकते हैं, अपने प्लांट से एलोवेरा जेल निकाल के वो ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो ना वो डाल दीजिए, एलोवेरा जूस या फिर एलोवेरा जेल। साथ में ऐड करेंगे हिना पाउडर यानी कि मेहंदी पाउडर। अब मेहंदी जिन लोगों को सूट नहीं करती है आप एलोवेरा का पाउडर डाल सकते हैं, आप आंवले का पाउडर डाल सकते हैं, और इसका जो भी सब्स्टिट्यूट है ना वो ऐड कर सकते हैं। बट हिना ऐड करेंगे ना तो बढ़िया रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि हिना आंवला का जो कॉम्बिनेशन होता है ना बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलता है, सदियों से चला आ रहा है और आज भी बहुत ही बढ़िया काम करता है, स्पेशली आंवला जूस के साथ, ठीक है। अच्छी क्वालिटी की मेहंदी आप यूज़ करेंगे तो कभी भी आपको कोई नुकसान नहीं होगा। ये आपको ऐड कर देना है और इसे मिक्स कर लेना है, ठीक है। अब इसे हम एक घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे और कोई रात भर आपको सोक करने की ज़रूरत नहीं है, एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। इसके बाद ऐड करेंगे अपना नेक्स्ट और लास्ट इंग्रेडिएंट। एक घंटे के बाद हमें इसमें ऐड करना है इंडिगो पाउडर। इंडिगो पाउडर भी इजीली आपको मिल जाता है ऑनलाइन, बट आपने जितना हिना पाउडर ऐड किया है ना उसके डबल या ट्रिपल क्वांटिटी में आपको इंडिगो पाउडर ऐड करना है। ये रूल है इस हेयर पैक का। अगर आपने एक चम्मच हिना पाउडर ऐड किया है तो आपको तीन चम्मच इंडिगो पाउडर ऐड करना है। हमेशा कहती हूँ हिना और इंडिगो अगर आप अच्छी क्वालिटी का, अच्छे ब्रांड का यूज़ करते हैं तो आपको कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होते हैं और अच्छे रिजल्ट भी आते हैं। अगर आपको चाहिए तो मैं लिंक दे दूँगी सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वो वाले ऐड कर सकते हैं। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ इसमें इंडिगो ऑयल, हमारा होममेड जो हमने घर पे बना के रखा था ना इंडिगो ऑयल, वो ऐड करना है। इससे क्या होगा कि बालों में कलर तो अच्छा आएगा ही, कलर पकड़ के रखेगा, अच्छा पक्का कलर आएगा जो बार बार शैम्पू करने से भी नहीं जाएगा, ठीक है। ये हमारा हेयर पैक बनके तैयार हो गया है। इंडिगो मिलाने के बाद पाँच मिनट वेट करना है और उसके बाद तुरंत से इस पैक को अप्लाई कर लेना है। है ना कितना ईजी, कोई घंटों रखने की झंझट नहीं है, कोई घंटों लगाने की झंझट नहीं है, ठीक है। अब आप देखेंगे पाँच मिनट बाद ही देखेंगे इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। ये देखिए जैसे ही हमने इंडिगो पाउडर मिलाया ना, बस मिक्स करने के बाद ही इसका कलर चेंज हो जाता है। अब इसे रखना नहीं है, फटाफट से लगा लेना है विदाउट एनी टाइम वेस्ट।
अब जितने भी लोग यहाँ मुझे देख रहे हैं ना, जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, यहाँ पे वीडियो को पॉज करिए या फिर जूम करिए, आपको मेरे grey hair विजिबल हो जाएंगे। हर वीडियो में मुझे कमेंट्स आते हैं आपके तो सफ़ेद बाल हैं ही नहीं। भाई जूम करिए, मैं आपको हमेशा दिखाती हूँ वीडियो के स्टार्ट में, किसी भी वीडियो में ऐसा नहीं होता कि मैं grey hair ना दिखाऊँ। तो हेयर पैक लगाती हूँ मैं grey hair पे और बाकी सारे हेयर पे भी लगाती हूँ। जितना भी हेयर पैक बनता है सारे बालों में लगाएंगे तो अच्छा सा ब्लैक कलर एक जैसा हो जाता है, आपके बाकी हेयर भी डार्कन हो जाते हैं और grey hair तो कवर हो ही जाते हैं। ठीक है, आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो सिर्फ grey hair पे लगाएं, आप चाहें तो पूरे बालों में लगाएं। मैंने इसमें आंवला जूस, एलोवेरा जूस मिला है जो कि बालों के लिए बहुत अच्छा रहता है, तो आप उसे पूरे बालों में भी लगा सकते हैं। बट आपको ये ट्राई करना है कि grey hair पे आप डबल ट्रिपल कोटिंग कर लीजिए अच्छे से। Toothbrush की हेल्प से करेंगे ना तो अच्छे से रूट्स में भी लग जाता है, तो इस तरह से आप लगा सकते हैं। ठीक है, लगाने के बाद आपको 15 मिनट में ही बहुत ही बढ़िया कलर मिल जाएगा। तो अगर आपको कहीं अर्जेंटली जाना है तो 15 मिनट इसे रखने के बाद वॉश कर दीजिए नॉर्मल पानी से and you are good to go. But shampoo नहीं करना है आपको, ठीक है, शैम्पू आपको 24 आवर्स के बाद ही करना है। बट अगर आपको अच्छा पक्का कलर, लॉन्ग लास्टिंग कलर चाहिए तो इसे 1 से 2 घंटे रहने दीजिए, तो आपको बढ़िया कलर, मतलब ऐसा कलर मिलेगा जिसे आप 3 से 4 बार शैम्पू भी करेंगे ना तो निकलेगा नहीं। ठीक है, I hope मैंने आपको समझा दिया हो। 15 मिनट में आपको कलर मिल जाएगा। अगर आपको इमीडिएटली कहीं जाना है तो 15 मिनट बाद वॉश कर दीजिए नॉर्मल पानी से। बट अगर आपके पास टाइम है तो 2 घंटे इस हेयर पैक को छोड़ दीजिए, नॉर्मल पानी से वॉश करिए, ऑयलिंग करिए रात को और नेक्स्ट डे ही शैम्पू करिए। ऑयलिंग के लिए भी आपको एक बढ़िया ऑयल बताती हूँ।
सो गाइस, हेयर ग्रोथ की जब हम बात करते हैं, हेयर केयर की बात करते हैं, तो एक पॉपुलर इंग्रेडिएंट है जो हमेशा हमारे दिमाग में रहता है, जिसे हमेशा मैं DIY remedies में यूज़ करती हूँ। वो क्या है? वो है करी लीफ गाइस। यस, काफ़ी अंडररेटेड है, बहुत ज़्यादा इसका यूज़ नहीं किया जाता है। बट क्या आपको पता है कि करी लीफ आपके बालों को स्ट्रेंथन करने में, आपके फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग करने में, बालों की वॉल्यूम बढ़ाने में, हेयर ग्रोथ करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। ऑल्सो ये आपके प्री मेच्योर ग्रेइंग को ना ट्रीट करने में हेल्प करता है। So keeping its benefit in mind, I got my hands on Skivia curry leaf hair growth oil. अच्छा, Skivia के बारे में आपने सुना ही होगा, आपको पता ही होगा कि Clovia ने लॉन्च किया है अपना beauty range in the name Skivia. Oil में खास क्या है? इस ऑयल में ये खास बात है कि इसमें काफ़ी सारे ऑयल्स का ब्लेंड है। इसमें है ingredients sunflower oil, almond oil, curry leaf oil extract, onion extract, sesame oil, olive oil, walnut oil, castor oil, coconut oil, jojoba oil, neem oil, amla oil, brahmi oil, gudhal oil, bhringraj oil, carrot seed oil, aloe vera extract, camphor oil, vitamin E, grape seed oil. यानी इतने सारे ऑयल्स का ब्लेंड अगर आप बनाने जाएंगे ना घर पे तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। You get this handy with Skivia. इस तरह की ब्यूटीफुल पैकेजिंग में आपको ये ऑयल मिलता है। पंप बॉटल है तो इजी टू यूज़ है। आपका कोई भी हेयर इशू है, आपका कोई भी स्कैल्प इशू है, this will cover it all. आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो, प्रीमेच्योर ग्रेइंग की प्रॉब्लम हो, ग्रोथ स्टैग्नेंट हो गई है, बालों में कोई वॉल्यूम नहीं है, कोई शाइन नहीं है, कोई लस्टर नहीं है, हेयर थिनिंग हो गई है, बॉल्ड पैचेस हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, यानी you name it and this covers it all.
Clear in texture, this is non oily too. आपको ऐसा नहीं फील होगा कि बहुत हैवी सा आपने ऑयल लगा लिया है। बस इस तरह से आपको मसाज करनी है। रूट्स में मसाज करेंगे ना, रूट्स का ब्लड सर्कुलेशन जितना बढ़ेगा उतने बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। बहुत ज़्यादा ना ऑयल नहीं लगा लेना है कि यहाँ से ड्रिप हो रहा है ऑयल, यहाँ से ड्रिप हो रहा है, कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। आपको हल्का हल्का मसाज करना है एंड अपने रूट्स को कवर कर लेना है। चलिए यूज़ करिए skivia का ये curry leaf hair growth oil. सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Don't forget to check it out and let me know your feedback. आप इसे कंटिन्यूसली यूज़ करिए और मेरे साथ शेयर करिए कि कैसा रिजल्ट आपको मिल रहा है। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.